Good morning all of you, व्याकरण व्याक्या, क्लास थर्ड, बच्चों मैंने फर्स चेप्टर पढ़ाया, आप लोग को रीडिंग कराई, कोशन आंसर कराया, अब है सेकेंड चेप्टर, वर्ड विचार, अगर आपके पास बुक नहीं होगी तो आप को समझ में नहीं आएगा बच्चों, म हम बोलते हैं तो हमारे मुख से कुछ धोनिया, मतलब कुछ आवाज निकलती है, साउंस निकलते हैं, हर सब्द में कई कई धोनिया होती है, जिने हम क्या कहते हैं, वर्ड कहते हैं, जैसे चित्र बना हुआ है बच्चों, कमल, कमल, इसमें चा धोनिया है बच्चों, मगर, इसमें भी चा धोनिया है और केला में चार धोनिया है जैसे वर्ड कमल अम मगर में चाचा धोनिया है ये सबसे चोटी धोनिया है इसे चोटे टुकड़े नहीं हो सकते हैं इन्ही धोनियों को वर्ड या अच्छर कहते हैं वर्ड सब्ड की सबसे चोटी से चोटी धोनिया है जिसके और टुकडे नहीं हो सकते ये बेटा भासा की सबसे छोटी धुनी को वर्ड बोलते है वर्ड माला क्या होता है अलफा बेट आपने पढ़ा होगा आगे फर्स सेकंड क्लास में भी नर्शरी पीजी में भी पिछले क्लासों में पढ़ा होगा अलफा बेट वर्डों के क्रम बद समुको वर्ड माला कहते है बच्चों अगर वर्ड हो लेकिन वो क्रम बद ना हो व्यवस्थित ना हो तो उसे हम वर्ड माला नहीं कहते है वो कोई सार्थक सब नहीं के बाद बड़ा ही आएगा इत्षोटी के बाद इहीं क्रम में ही लिखने को हम वड़ माला कहते हैं वड़ों के करम बद्ध क्रम मीन्स लाइन से सी कुछ से लिखना है बैवस्थिट survey माला मैं कुल उनचास वड़ माने जाते हैं हिंदी वड़ माला के पोद्व भागों में विभाजित किया गया है स्वर और व्यंजन जो वर्ड किसी अन्य वर्ड की साहता के बिना बोले जाते हैं उन्हें स्वर कहते हैं हिंदी वर्ड माला में ग्यारा स्वर हैं आ से औ तक को हम स्वर बोलते हैं विच्चों स्वर के कितने बेध होते हैं स्वार के दो बेध होते हैं हसरग और देर्ग स्वार जिन स्वारों के उचारण में कम समय लगता है उन्हें हसर कहते हैं हसर चार होते हैं बचो आई उ Carmen तथा री दीर्ग स्वर जिन स्वरों के उच्छा दीर्ग मिन्स बढ़ा जिन स्वरों के उच्छार मेह स्वर से अधिक समय लगता है उन्हें दीर्ग स्वर कहते हैं दीर्ग स्वर के साथ होते हैं आ ई उ ए आ ओ तथा आओ वेंजन जो वर्ड स्वरों की सहाथा से बोले जात हैं जबकि वर्ड स्वतंत्र होते हैं उन्हें बोलने में किसी की साहता नहीं लेनी पड़ती है हिंदी वर्ड माला में अत्रिक्त व्यंजनों के साथ व्यंजनों की कुल संख्या 35 होती है यह हैं का से का ख ग ग अंगा च च जजाईया टाठा डड़ा अड़ा ताथधा ना पा प्रकार के होते हैं बेंजन तीन प्रकार के होते हैं बच्चों इसपर्स बेंजन अर्थात जो हम टच करते हैं अन्थस्ट बेंजन उस्म बेंजन इसपर्स बेंजन अन्थस्ट बेंजन तथा उस्म बेंजन इसपर्स बेंजन किसे कहते हैं जिन बेंजने के उचाड़ में जीब मुह के किसी ना किसी भाग को चोती है उन्हें इस परस बेंजन कहते हैं इस परस बेंजनों की संख्या 25 होती है बच्चों इसको पांच वर्गों में बाटा बिवाजित किया गया है कावर्ग चावर्ग टावर्ग तथा पावर्ग कावर्ग में काखा गगांगा चाव पावर्ग में पाफा बाभा मा अंथस्त बेंजन क्या होता है बच्छों जिन बेंजनों के उच्छाड में मुह के किसी भाग से जीव पूरी तरह इसपर्स नहीं हो पाती या जीव बहुत ही हलका सा इसपर्स करती उन्हें अंथस्त बेंजन कहते हैं कि कि ऊसमेंजनों के सचार शाखा शाहा सजबन बाथ ये अपने में पूर नहीं होते है यह ये इस कार होते हैं चहा का पञी Nाशीppe प्लस खा ये बिना कंके नहीं बन सकते बच्छव यी इनवाच्छों से मिल कर ही च्राव बनता है जिसे त्रा ता प्लश रा त्रा बनता है जब प्लश यह ग्या और स्रा प्लश रा स्रा बनता है अन्वेंजन क्या होते हैं बच्चों हिंदी भासा में डा और धा को अन्वेंजन कहा जाता है इनका प्रयोग सब्द के प्रारम में किया जाता है में नहीं किया जाता ह इनका प्रयोग बच्चों सब्द के प्रारम में नहीं किया जाता है, जैसे पेड़, इसको हम आगे नहीं लिख सकते, मितलब सुरुवात में नहीं लिख सकते, ये गलत हो जाएगा, इसका कोई सार्थक अर्थ नहीं निकलेगा बच्चों, जैसे पेड़, सड़क, पकड़, कंकर ये क्या है डा पीछे ही लगा है बीच में पीछे लगा है बच्छों आगे सब्द के प्रारम में नहीं लगा है ऐसे ही है डा ये भी पहले नहीं लग सकता है बाद में ही लगता है सब्द के बाद में वर्ड के बाद में ही लगता है पढ़ना बुढ़ा चड़ाई गढ आदी आप बच्चों अनुस्वार क्या होता है अनुस्वार क्या होता है बच्चों किसी स्वर के ऊपर जो एक बिंदू लगाये जाता है उसे अनुस्वार कहते हैं अनुस्वार का उच्चारण नाक से होता है जैसे अंग, कंस, रंग, संग, आदी बच्चों आप बुखले तभी आपके समझ में यह आएगा अनुनासिक किसे कहते हैं किसी स्वर्ग के उपर जो चंद बिंदू लगाया जाता हुन्हें अनुनासिक या विसर्ग कहते हैं अनुनासिक का उचण नाक और मोसे होता है जैसे दाथ पांच हंच चांद आदी विसर्ग उसे अनुनासिक ही कहते हैं बच्चो स्वर्ग के अंत में जो दो बिंदू लगाते हैं उन्हें विसर का उचण हा के समान होता है जैसे दुख हो अता है प्राता है सनय सनय आदी हल चिन्ह या हलन्द प्रतेक व्यंजन के उचण में आकी धुनी छिपी रहती है आके बिना व् का उच्चार संभव नहीं है जिस प्रकार का खा के नीचे लगा चिन हलंत है इसका अर्थ है कि ये आ रहित है का खा आध्य वेंजनों के हलंत हट जाने का आर्थ है कि वे का प्लस आ खा प्लस आ आ आधी है हिंदी की वड़माला आ सहित ही बोली जाती है जैसे का खा गा आ दी इसमें स्वर चिपे होते हैं बच्चों जैसे का प्लस आ खा प्लस आ ये बीना आ के बीना स्वर के नहीं बोली जाते हैं ये बेंजन है बच्चों बेंजन स्वतंत्र नहीं होते हैं बच्चों मैं बता रहे हूँ आप इसको फिर से रीडिंग करिएगा और समझीएगा आपके जो ना समझ में आए आप आफे से मेरा नमबर लेकर उसे वाटसप या डारेक्ट काल कर सकते हैं और कोई प्राबलम हो वो पूछ सकते हैं अब नेक्स्ट वीडियो में बच्चों मैं एक्सरसाइज कराऊंगी और आसा करते हैं बच्चों आप लोग घर पे बैठ कर पढ़ रहे होंगे और अच्छे तरीके से अपनी पढ़ाई को आगे बढ़ा रहे होंगे थैंक्यू बच्चों